ओम शांति। आत्मा बनकर बैठे अपने मस्तक सिंहासन पर।
हम सभी को बाबा ने स्पिरिचुअल नॉलेज दी है और बहुत सूक्ष्म रहस्य हमारे सामने खोल कर रख दिए हैं। उसमें से एक रहस्य ये भी है कि जो जितना न्यारा बनेंगे वो उतने ही प्यारे बनेंगे। इसका और क्या अर्थ है? अर्थात जो जितना देह से न्यारे बनेंगे, जो पदार्थों के आकर्षण से न्यारे बनेंगे, जो मनुष्यों के मोह ममता से न्यारे बनेंगे, वो बाप के प्यारे बन जाएँगे और विश्व के भी प्यारे बन जाएँगे। संसार में हर मनुष्य प्यार चाहता है, परंतु प्यार पाने की विधि यही है। इस समय जो देह से न्यारे बन जाएँगे वो परमात्मा प्यार में भी मग्न हो जाएँगे और उन्हें जन्म जन्म रिश्तों में भी प्यार प्राप्त होगा। तो आइए हम सभी बहुत अच्छी प्रैक्टिस करें इस देह से न्यारे होने की। जो देह से न्यारे होने का निरंतर अभ्यास करते हैं वही मैंपन से भी मुक्त होते जाते हैं और उनके द्वारा इस संसार को ऑटोमेटिकली शांति के वाइब्रेशंस मिलते रहते हैं। बहुत जरूरत है इस समय सारे संसार को शांति की तरंगे देने की। हम सभी पूर्वज हैं। हमारा ये परम कर्तव्य है कि हम संसार की सभी आत्माओं की मदद करें, चाहे वो किसी भी धर्म का हो। अपने वैर भाव छोड़कर अपने मन की भावनाओं को श्रेष्ठ करें। ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, ये क्रिश्चियन है, ये सिख है, इन्होंने हमें बहुत सताया है, इन्होंने हमें कष्ट पहुंचाया है, ये सब भावनाएँ अब हमें छोड़ देनी है, क्योंकि अब हम बड़े हो गए हैं। बड़े अर्थात सबके पूर्वज। तो हमारी दृष्टि सभी के लिए बहुत स्वीट होनी चाहिए और हमें याद रखना है कि जिस मनुष्य को, जिस पूर्वज को संसार को शांति का दान देना है, उन्हें अपने अंदर शांति की शक्ति बहुत भरनी होगी। ये साइलेंस पावर है।
इसलिए उन्हें ध्यान रखना है कि वो कभी भी किसी बात में अशांत नहीं हो सकते, न चारों ओर अशांति फैला सकते। मन को अशांत करने वाली बातें बहुत आती हैं, परिवारों में भी अनेक बातें रोज आती हैं जो मन को विचलित करती हैं, मन की सुखमय स्थिति को नष्ट करके उसे अशांत कर देती हैं। परंतु हमारे पास सच्चा ज्ञान है, इसलिए हमें अपने चित्त को कभी भी अशांत होने नहीं देना है। ये बहुत बड़ा चैलेंज कलयुग में हम सबके सामने है। इस चैलेंज को हम स्वीकार करें और हम भी चैलेंज कर दें कि किसी के शब्द, किसी का व्यवहार, कोई लाभ हानि, कोई सुख दुख हमें अशांत नहीं कर सकता। हम जब इतने शक्तिशाली बनेंगे तब हमारे अंदर शांति की शक्ति जमा होती जाएगी। हमें कमजोर नहीं बनना है कि कोई हमें कुछ भी कह दे और हम अपनी शांति को खो बैठे। ये बिल्कुल नहीं होने देना है। लक्ष्य बना लेना है, संसार में ऐसी कोई शक्ति नहीं है जो मेरी शांति को मुझसे छीन ले। और इसके लिए बार बार स्वयं को देह से न्यारा करने का अभ्यास करना है। इस अभ्यास में न केवल चारों ओर शांति फैलती है, लेकिन हम मूल रूप में ही जो शक्तिशाली हैं, हम शक्ति स्वरूप हैं, परफेक्टली हमारे पास बहुत ज्यादा पावर्स थी, वो शक्तियां पुनः हमें प्राप्त होने लगती हैं और हम अपनी शांति को सदा कायम रख सकते हैं। तो आज सारा दिन हम बार बार अभ्यास करेंगे, मैं आत्मा अलग, ये देह अलग। बार बार अपने देह की ओर देखें और संकल्प दें, मैं ये नहीं हूं, मैं तो मास्टर ज्ञान सूर्य, एक बहुत तेजस्वी आत्मा, भ्रकुटी के मध्य में विराजमान, मुझसे तो चारों ओर रंग बिरंगी किरणें फैल रही हैं। ये अभ्यास बारंबार करेंगे तो सारा दिन डीप साइलेंस का अनुभव होगा और अनुभव होगा कि भाई ये कोई भी वातावरण हम पर अपना प्रभाव नहीं डालता।
ओम शांति।